So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So government ने हाल ही में ही अंडर pm kisan स्कीम जो है उसके अंडर कुछ मतलब फार्मर्स को एक रकम प्रोवाइड कराता है, मतलब सिक्स थाउजेंड। तो ऐसे ही एक रकम प्रोवाइड करी थी किसानों को, बट ये गलती से गवर्नमेंट से तेरह सौ चौंसठ करोड़ वो गलत ऐसे किसानों पर पहुँच गए जो ऐसे बीस लाख ऐसे Undeserving Beneficiary हैं, तो उनको उनके पास ये रकम पहुँच गई। तो जानेंगे इस लेक्चर में pm kisan स्कीम के बारे में, प्लस इस न्यूज़ के बारे में भी देखेंगे और इससे रिलेटेड कुछ एस्पेक्ट्स भी देखेंगे। तो सो ये न्यूज़ आर्टिकल कटा होता है, इसमें लिखा है कि pm kisan pay out went to twenty lakh undeserving beneficiaries. So ये आरटीआई के मतलब एक आरटीआई फाइल करी थी, तो उसके उस, उसके अकॉर्डिंग ही ये हमें डेटा मालूम पड़ा है। तो ऐसे ही मतलब ऐसे बीस लाख उनके ऐसे Undeserving बेनिफिशरी या Undeserving कैंडिडेट थे, तो उनको ऐसे pm kisan स्कीम के अंडर उनको ये रकम पहुँच गई। तो ऐसे वो मतलब इनमें ही वो ऐसे कैंडिडेट वो अनएलिजिबल थे, प्लस वो टैक्स पेयर फार्मर थे। तो अगर वो टैक्स पेयर फार्मर, फार्मर है तो मतलब उनको इतनी ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे वो कुछ कैटेगरी बनाए रखी हैं इस pm kisan के अंदर, तो इसी में देखेंगे। सो बिकॉज इससे पहले ही जो हमारे पीएम मोदी हैं उन्होंने मतलब अठारह करोड़ रुपए अंडर pm kisan के अंदर ही उनको फार्मर्स को ट्रांसफ़र किए थे। तो ये इसी में से ही, इसी में से ये अठारह सौ करोड़ जो तेरह सौ चौंसठ करोड़ हैं, जो तेरह सौ चौंसठ करोड़ हैं, तो वही गलत, वो गलती से ही बीस लाख ऐसे Beneficiaries को पहुँच गए जो उनके पास नहीं पहुँचना चाहिए। सो इसमें जो लिखा है कि मतलब इसमें इस पूरे लेक्चर में यही देखेंगे। सो अभी जो इन्होंने पहुंचाया था तो पीएम मोदी अठारह crore directly deposit in farmers account and no middleman. So ये अंडर pm kisan स्कीम के अंडर आता है। सो जानेंगे इस लेक्चर में। आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। सो न्यूज़ तो यही है कि आरटीआई से एक मतलब दाखिल की थी, जिसको आरटीआई में राइट टू इन्फॉर्मेशन, तो उस आरटीआई के मतलब बेसिस पे पता चला कि वो उसमें रिवील हुआ है कि Undeserving Beneficiaries, बेनिफिशरी जो हैं उनको ऐसे फंड्स उनको एलोकेट हो गए हैं, और ये भी एलोकेट हुए हैं गवर्नमेंट की स्कीम के अंदर, लाइक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, जिसको शॉर्ट में pm kisan बोलते हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। अब ये करंट अफेयर के बेसिस पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन इसमें जो गवर्नमेंट ने पे किए हैं तेरह सौ चौंसठ करोड़ पे पे किए हैं और बीस लाख से ऊपर उन Undeserving Beneficiaries को, तो इस चीज़ को भी याद रखना। सो इनमें Undeserving Beneficiaries मैंने जो बताया था पहले, ऐसे जो अनएलिजिबल है और प्लस जो टैक्स पेयर फार्मर है, तो ऐसे टैक्स पेयर फार्मर वो अनएलिजिबल Beneficiaries हैं, तो उनको ये चीज़ें ये उनको ऐसे फंड नहीं पहुंचाने बिकॉज वो वो उसके लिए एलिजिबल नहीं थे। सो नेक्स्ट में इसमें देखेंगे कि तो इसमें इसके जो ये न्यूज़ सामने आई है तो उसके उसके ऊपर यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है उन पर रेस्पॉन्स करते हुए उस आरटीआई पर उन्होंने बोला कि ऐसे आइडेंट मतलब उन्होंने बोला है कि identify two categories of undeserving beneficiaries who receive PM Kisan pay out. मतलब उन्होंने ये बोला है कि ऐसी दो कैटेगरीज को आइडेंटिफाई कर लिया है जिनको pm kisan के अंदर ये रकम पहुंची है, जो जो छः हज़ार रुपये थे जो उनको पे आउट है वो पहुंचे हैं, जिसमें एक वो थे अन इन एलिजिबल फार्मर और दूसरे इनकम टैक्स पे फार्मर। तो ये दो कैटेगरी हैं, तो इन दो कैटेगरीज के फार्मर्स को ये पैसे या उनके उनके अकाउंट में पैसे पहुंच गए हैं। तो ये दो कैटेगरी इसमें पता चली हमें। सो इसके अकॉर्डिंग इसके बाद आरटीआई जो एप्लीकेंट है जिन्होंने जिन्होंने ये आरटीआई दाखिल की, जिनका नाम है Venkatesh Naik of Commonwealth Human Right Initiative जो है, तो उन्होंने बोला है कि उनके पास जो डेटा रिसीव हुआ है उसके अकॉर्डिंग मतलब मोर देन हाफ मतलब 55% से ऐसे Undeserving पर्सन हैं जो इनकम टैक्स पे कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। उन्होंने ऐसा बताया जो डाटा उनको रिसीव हुआ। देन इसके अलावा उन्होंने ये बोला है कि उसमें जो रिमेनिंग जो बचे जाते हैं लाइक 44% वो बिलोंग करते हैं इनएलिजिबल फार्मर्स कैटेगरी से। सो ये इनएलिजिबल फार्मर या अनटैक्स पे फार्मर कौन कौन से होते हैं? सो टैक्स पे फार्मर तो वही हो गए जो टैक्स पे जमा कर रहे हैं, और इनएलिजिबल फार्मर ये होते हैं मतलब उस pm kisan जो है तो उसमें कुछ कैटेगरी डिवाइड किए हैं, तो उसमें जो less than two so less than two hectares के पास अगर उनके पास जो लैंड होगी तो वो किसान एलिजिबल होंगे, बट इन जो इनएलिजिबल फार्मर उनके पास जो लैंड है वो मोर देन टू हेक्टेयर है, तो इसी वजह से वो इनएलिजिबल फार्मर होते हैं, फार्मर की कैटेगरी में आते हैं। तो ऐसे उनकी कैटेगरी डिवाइड किया। तो आगे इसी लेक्चर में pm kisan के बारे में बताएं। सो इसमें आगे इसमें बोला है कि a major chunk of these ineligible beneficiary belong to five state. So इसमें बोला है कि ये जो बेनि जो बेनिफिशियरी हैं जो इनएलिजिबल वो मोर ऐसे पांच स्टेट से ज़्यादा बिलोंग करते हैं, मोर मोर मतलब काफ़ी ज़्यादा चंक है, लाइक पंजाब हो गया, असम, महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश। सो डेटा के अकॉर्डिंग ये पांच स्टेट हैं जिनमें ये वे इनएलिजिबल बेनिफिशियरी बिलोंग करते हैं। और उनमें से सबसे ज़्यादा हुआ है टॉप पर Punjab. So Punjab top the list accounting 23%। So मतलब उन पूरी लिस्ट में से जो भी 20 लाख हैं उनमें से 23% तो उसे पंजाब से बिलोंग करते हैं, जिसमें से चार लाख चौहत्तर हज़ार पर्सन हो जाएगा। So of the total number Undeserving person across the country who receive pay outs. Also इसके अलावा फॉलो करते हैं असम विद द 16%, महाराष्ट्र और 13% ऐसे ऐसे कर करके ऐसे उसमें लिस्ट दे रखे कि इन पांच स्टेट्स में ये 20 लाख जो बेनिफिशरीज हैं वो उनका मेजर बड़ा चंक है। सो, अब इस स्कीम के बारे में देखते हैं। सो इस, इस बिकॉज इस स्कीम के अंडर ही उनको ये पैसे ट्रांसफ़र हुए हैं। तो तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, जिसको pm kisan स्कीम बोलते हैं, तो ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सो सेंट्रल सेक्टर स्कीम मतलब जो 100% फंडिंग होती है सेंटर के द्वारा। एक होती है सेंट्रल फंडेड, तो सेंट्रल फंडेड स्कीम जिसमें सेंटर और प्लस स्टेट दोनों फंड करते हैं, और इसमें सेंट्रल सेक्टर स्कीम है सारी फंडिंग जो 100% फंडिंग जो होती है वो सेंटर से ही आती है। तो ये दो डिफरेंस होता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम और सेंट्रल फंडेड स्कीम। सो इस चीज़ को आप याद रखना। और इस स्कीम को कौन इंप्लीमेंट करेगा? Ministry of agriculture and farmers welfare. तो ये मिनिस्ट्री इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करेगा, तो ये भी इसमें मेन पॉइंट बन जाता है। देन इसके अलावा ये स्कीम इंट्रोड्यूस है वन तो सोर्स ऑफ इनकम, मतलब ये स्कीम का मेन ऑब्जेक्ट है एक सोर्स ऑफ इनकम देना जो छोटे और मार्जिनल फार्मर्स है उनको। सो, ऐसे जो फार्मर्स को क्या क्या मिलेगा, उनको मिलेगा जो छः हज़ार रुपये पर ईयर उनको ये रकम प्रोवाइड होगी, वो भी डायरेक्ट उनकी उनके बैंक अकाउंट में जाएगी। So transfer directly into bank account of their farm of farmer. So जो ये फार्मर्स हैं उनके बैंक अकाउंट में ये छः हज़ार रुपये हर साल उनके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर हो जाएंगे। So it's subject to certain exclusive criteria related to the higher income status. So इनमें कुछ कैटेगरी बनाई है, लाइक जो लोअर इनकम है या जो हायर इनकम स्टेटस हैं उन पर। सो, इसमें बताया गया कि all states are implementing the implementing the scheme. So सभी स्टेट ने ये स्कीम को इंप्लीमेंट कर दिया except West Bengal. So West Bengal ने अभी तक इस स्कीम को इम्प्लीमेंट नहीं किया, तो इस चीज़ को याद रखना। Then PM Kisan mobile app इसमें भी एक डेवलप की गई थी, जिसमें इसका मेन ऑब्जेक्टिव इसको पीएम जो pm kisan मोबाइल ऐप है इसको डेवलप किया गया नेशनल इन्फॉर्मेटिक्स सेंटर के मतलब उसके उसके साथ ये मोबाइल ऐप को डेवलप किया है with the collaboration of ministry of electronics, जिसको मैती बोलते हैं। इसका पूरा नाम हो गया ministry of electronics and informatic technology. So इन दोनों के साथ मिलकर ये pm kisan मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। सो इसमें ये है कि जो पीएम जो सॉरी पीएम नहीं, जो फार्मर्स हैं वो अपना स्टेटस दे सकते हैं अपनी एप्लीकेशन का, या अपडेट जो है वो पूरे चेक कर सकते हैं, या कुछ और आया है उससे related like Aadhaar cards, also check their history of credit to their bank. So इस ऐप्स के थ्रू ये सारे फीचर्स उसमें हैं, तो इस ऐप्स के थ्रू उनको फार्मर्स को काफ़ी ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड होगी और कुछ उनके कुछ वर्क और ज़्यादा ईजिली हो जाएंगे। सो डिजिटली सो इसमें डिजिटल इंडिया का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया गया, तो इस चीज़ को भी याद रखना डिजिटल इंडिया का। देन इसमें और देखा जाए तो the entire responsibility of identification benefit. So इसमें जो मेन पॉइंट ये है कि जो बेनिफिशरी जो है सो उनकी जो आइडेंटिफिकेशन पूरी की पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर आ जाती है, स्टेट और यूटी, मतलब स्टेट गवर्नमेंट और प्लस यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी जो है उनके ऊपर ये रेस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि वो आइडेंटिफाई करेंगे कि बेनिफिशरी कौन है और ये बेनिफिशरी कौन होंगे। सो इसमें भी क्राइटेरिया दे रखा है। पहले तो ये pm kisan इसमें पूरा कटआउट है तो उसमें पता चल जाएगा, थोड़ा मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा। सो डायरेक्ट इनकम सोर्स और सपोर्ट होगा उन किसानों को कितना होगा, छः हज़ार रुपये per annum for the farmer effective. ये और ये स्कीम कब से स्टार्ट हुई थी, एक दिसंबर 2018 से। So benefit twelve crore small and marginal farmer. So इसमें बारह करोड़ ऐसे स्मॉल और मार्जिनल फार्मर होंगे, फैमिलीज होंगे इसमें, जिनके पास टू हेक्टेयर से कम उनके पास लैंड होगी। सो इसमें ये क्राइटेरिया है। सो जिनके पास दो हेक्टेयर से कम या दो हेक्टेयर की लैंड है, ज़मीन है, उनके पास ये स्कीम उनके लिए ये बेनिफिशरीज है, उनको ये अमाउंट छः हज़ार का जो अमाउंट है उनके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफ़र हो जाएगा। देन इसके बाद सो इसमें जो लिखा है कि direct transfer into bank accounts in three equal instalment, मतलब तीन इंस्टॉल इंस्टॉलमेंट में ये जो अमाउंट है वो जाएगा, मतलब तीन इंस्टॉलमेंट मतलब दो दो हज़ार करके ऐसे ये तीन तीन बार जाएगा, तो पूरे साल में दो दो हज़ार करके ये जाएगा। सो इसमें ये है कि इसमें ये पूरी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के बारे में पूरा बता दिया है। देन इसके बाद अगर इस और इसके अलावा और डेटा देखें, एज पर एग्रीकल्चर सेंसस दो हज़ार पंद्रह सोलह का जो डेटा है, जो average size of operation holding है वो वो डिक्लाइन हो गया। सो मतलब पहले जो एवरेज साइज जो होता है लैंड का, लाइक दो हेक्टेयर का मान है, तो वो ना डिक्लाइन होती गई है। पहले जो वन पॉइंट एक हेक्टेयर थी जो दो हज़ार पंद्रह सोलह में, अब दो हज़ार दस में कितनी थी पहले, उससे पहले दो वन पॉइंट वन फाइव थे। सो वो डिक्लाइन हो जो दो हज़ार दस में वन पॉइंट वन फाइव था, तो वो अब जाके कितना होगा वन पॉइंट जीरो एट। सो इसी वजह से इसमें सो इसमें देखोगे इसी वजह से इसमें जो लैंड का जो लैंड की उसमें जो क्राइटेरिया डाल रही उनके अगर उनके पास टू हेक्टेयर से कम या उन या टू हेक्टेयर ही लैंड है तो उनको ये बेनिफिट बनाया जाएगा। इसी वजह से इसमें ये चीज़ ये इसमें जो कंडीशन डाली थी, बिकॉज इसमें जो लैंड होल्डिंग की जो कैपेसिटी है, जो लैंड होल्डिंग जो फार्मर है वो काफ़ी उनको एवरेज है वो कम होता जा रहा है। देन इसके अलावा जो स्मॉल एंड मार्जिन फार्मर जो होल्डिंग करते हैं दो हेक्टेयर से लगभग की जो ज़मीन now constitute eighty six percent. So ऐसे फार्मर है एट्टी सिक्स परसेंट है। वाइल अगर लार्ज होल्डिंग वाले फार्मर्स को देखा जाए जो दस हेक्टेयर से कम तक की ज़मीन रखते हैं उससे ज़्यादा, वो एकदम point one point five seven percent है, मतलब एक परसेंट भी नहीं है। तो इसी चीज़ की वजह से ये जो सिक्स थाउजेंड वाला जो pm kisan का जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है या काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो जाता है हमारे इंडियन फार्मर्स के लिए। सो, इसके अलावा और इसमें देखा जाए India is an agrarian country है विद विद बिकॉज इसमें जो सत्तर परसेंट जो है पीपल हैं वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमारे एग्रीकल्चर से जुड़े हैं। एग्रीकल्चर जो सेक्टर है उससे या तो डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, मतलब डायरेक्टली मतलब फार्मर है या इनडायरेक्टली या उससे रिलेटेड वो हैं, उससे रिलेटेड वो वर्क करते हैं। सो जो हमारा इंडियन है वो इस वजह से एग्री एग्रीरियन कंट्री है। So with with around of seventy percent of people. So this type of scheme are played very crucial role for farmer. So इसी वजह से ये जो इस टाइप की जो स्कीम होती हैं वो काफ़ी मतलब क्रूशियल रोल प्ले करते हैं हमारे फार्मर्स के लिए। सो, अगर इसके अगर इसमें और देखा जाए as per the central government despite a multi prong approach to improving income and social security of farmer over twelve thousand suicide were reported in the agriculture sector every year since two मतलब इसमें ये बताया गया है कि मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की ऐसी काफ़ी सारी स्कीम जो इनकम जो उनकी इनकम को इम्प्रूव करता है। ये सारी स्कीम होने के बावजूद भी हर साल बारह हज़ार से ज़्यादा मतलब बारह हज़ार से ज़्यादा सुसाइड होती हैं फार्मर्स की। तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब कंसर्न बन क्रिएट होने लगता है बिकॉज इतनी अच्छी मतलब इतनी ज़्यादा स्कीम होने के बावजूद भी फार्मर सुसाइड करते हैं। सो ये जो नंबर काफ़ी ज़्यादा बड़ा नंबर है। सो एवरी ईयर बारह हज़ार से ज़्यादा लोग, जो लोग नहीं सॉरी बारह हज़ार से ज़्यादा फार्मर सुसाइड करते हैं जो एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़े होते हैं। और ये दो हज़ार तेरह तक जो ये जो डेटा है वो दो हज़ार तेरह का। तो अब अब जो है दो हज़ार इक्कीस है तो इसमें मे बी ये नंबर ज़्यादा बढ़ गया हो। So so the farmer suicide accounts of approximately ten percent of all suicide जो सो, अगर जो इंडिया में जितनी भी टोटल सुसाइड होती है तो उनमें से जो टेन परसेंट है वो सिर्फ फार्मर से फार्मर्स की सुसाइड होती है। तो ये इतना बड़ा नंबर है, तो इस चीज़ को भी याद रखना। देन इसके अलावा जो सेवन स्टेट हैं वो टोटल एटी सेवन परसेंट जो टोटल सुसाइड होती हैं उनका जो सेवन स्टेट से ही बिलोंग करते हैं, लाइक महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो ये जितने भी सेवन स्टेट हैं उनमें टोटल जो एट्टी परसेंट जो सुसाइड होती है फार्मर्स की वो टोटल तीन सेवन स्टेट्स में से आता है। तो ये चीज़ को भी याद रखना। देन इसके अलावा उसमें देखा जाए अभी हाल फिलहाल में जो फार्मर का जो प्रोटेस्ट चल रहा है तो उसमें भी एक थोड़ा इससे भी रिलेटेड कर सकते हैं, बिकॉज अभी जो फार्मर जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि एमएसपी को एज ए लीगल या लॉ बनाया जाए। सो लॉ बनाए, तो इसी वजह से पुशिंग द एनवलप, इसी वजह से जो फार्मर का प्रोटेस्ट चल रहा है, जो गवर्नमेंट जो तीन लॉ लेके आए हैं फार्मिंग के, जो तीन लॉ फार्म्स लॉ लेके आए हैं, तो उसके अगेंस्ट में फार्मर्स हमारे जो अभी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो उसी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अभी उन फार्म्स लॉ पर स्टे लगा दिया। Supreme court stay farm laws और उसके अलावा वो जो एक पैनल को मतलब पैनल को इस्टेब्लिश किया, तो पैनल स्टे सो बट जो फार्मर्स हैं उन्होंने उस जो सुप्रीम कोर्ट के जो अपॉइंटेड जो पैनल था उसके खिलाफ भी प्रोटेस्ट स्टार्ट करने लगा कि उन्होंने बोला है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जो पैनल क्रिएट किया है वो ठीक नहीं है। So centre urge the farmers to participate in the proceeding of supreme appointed panel. So इसी वजह से ये ये टॉपिक और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो आज के लेक्चर में बस इतना ही। And please subscribe the UPSC line and press the bell icon for the more update. धन्यवाद।